बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह आप सबको अपने अपने घरों में खुश और आबाद रखे, आमीन। आज मैं आपके साथ बच्चों के बहुत ही फेवरेट potato Nuggets की रेसिपी शेयर करूँगी। Potato Nuggets बनाने के लिए जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत है नोट डाउन कर लें। यहाँ पे मैंने तकरीबन हाफ़ के जी आलू लिए हैं, जिनको मैंने बॉईल करके उनका छिलका उतार लिया है। इन्हें हम मैश करेंगे। इसके अलावा ब्रेड क्रम्स इसके अंदर इस्तेमाल करेंगे हम एक कप। ये मैंने बाज़ार वाले लिए हैं, आप घर के भी ले सकते हैं। एक कप कॉर्नफ्लोर शामिल करेंगे। मसालों में वन टीस्पून काली मिर्च, वन टीस्पून कुटी लाल मिर्च और नमक हस्ब ज़ायका। आलूओं को मैंने मैश कर लिया है और सबसे पहले मैं कॉर्नफ्लोर शामिल कर रही हूँ। इससे बहुत ही अच्छी सी बाइंडिंग होगी और बहुत ही क्रिस्पी nuggets तैयार होंगे, क्रिस्पीनेस भी आएगी उनमें। और ये ब्रेड क्रम्स हैं, आप ब्रेड को रोस्ट कर लें अवन में या माइक्रोवेव में और फिर उसको क्रश करके इसके अंदर शामिल करें, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। यहाँ पे अब बारी आ गई है स्पाइसेस को शामिल करने की। आप स्पाइसेस को कम या ज़्यादा कर सकते हैं अपने टेस्ट के मुताबिक। और अब मैं इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। आप चम्मच की मदद से भी कर सकते हैं, हाथ की मदद से भी कर सकते हैं, उससे ज़्यादा अच्छे से मिक्स होंगे। यहाँ पे सारी चीज़ों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। ये देखें, इस तरह का मिक्सचर रेडी हो गया। और अब हम बनाएंगे nuggets. आप अपनी मर्ज़ी है जिस साइज़ के बनाना चाहें, जिस शेप में बनाना चाहें। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इसको मुख्तलिफ़ शेप्स के भी बना सकते हैं, जैसे बिस्किट्स के मोल्ड होते हैं, स्टार्स कटिंग हो गई या फिर स्क्वायर हो गई, राउंड हो गई, तो आप इसको फ्लैट करके और फिर कटर की मदद से भी कट कर सकते हैं। और जिस तरह मैं आपको ये तरीका बता रही हूँ, आप इस तरह इसको राउंड में या स्क्वायर में तैयार कर सकते हैं। ये देखें, मैं आपको एक और बनाना बताती हूँ। पहले इसको अच्छी तरह बाइंड कर लेंगे ताकि इसमें क्रैक्स ना आए, वरना फिर nuggets फ्राई करते हुए टूट सकते हैं अगर इनमें क्रैक्स होंगे। तो मेक श्योर कर लें कि क्रैक्स बिल्कुल ना हो। इसी तरह मैं बाकी सारे nuggets को भी रेडी कर लेती हूँ और आपको दिखाती हूँ। यहाँ पे सारे nuggets मैंने रेडी कर लिए हैं। आप इस टाइम पे इनको फ्रीज़ कर सकते हैं, फ्रीज़र में बहुत अच्छे रहते हैं काफ़ी दिनों तक। और जब आपने फ्राई करने हो इनको निकाल लें और डायरेक्ट ऑयल के अंदर शामिल कर दें, डीफ्रॉस्ट नहीं करना इनको। यहाँ पे मैंने ऑयल को गर्म कर लिया है और अब मैं potato Nuggets को इसके अंदर शामिल कर रही हूँ। इसको हमने डीप फ्राई करना है मीडियम आंच के ऊपर, जब तक ये दोनों साइड से गोल्डन नहीं हो जाते। यहाँ पे मैंने सारे potato Nuggets को शामिल कर दिया ऑयल के अंदर और अब इनको डीप फ्राई करेंगे। तकरीबन पाँच से छः मिनट में ये बहुत अच्छे से क्रिस्पी हो जाएंगे। यहाँ पे potato Nuggets बहुत अच्छे से फ्राई हो रहे हैं। इनको हल्का हल्का मैं चम्मच से घुमा रही हूँ ताकि इवन चारों तरफ से अच्छे से क्रिस्पी हो जाएं और अच्छी तरह गोल्डन हो जाएं।
यहाँ पे बहुत अच्छे से potato nuggets फ्राई हो रहे हैं, मैं आपको दिखा भी देती हूँ। इन पे गोल्डन कलर आना शुरू हो गया है। एक मिनट के लिए हम इनको और फ्राई करेंगे और फिर इनको हम डिश आउट कर लेंगे। यहाँ पे सारे potato Nuggets को मैं ऑयल में से निकाल रही हूँ। किचन पेपर पे मैं इनको निकाल रही हूँ ताकि ऑयल सारा ड्रेन हो जाए। और ये बहुत ही मज़े के होते हैं, बहुत ही क्रिस्पी। बच्चे इन्हें बहुत शौक से खाएंगे, तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यहाँ पे potato Nuggets को मैंने डिश आउट कर दिया है। आप इसको किसी भी सॉस के साथ एंजॉय कर सकते हैं, बच्चों के लंच बॉक्स में दे सकते हैं, एज अ snack इस्तेमाल कर सकते हैं। और मुझे उम्मीद है कि आपको ये आसान रेसिपी अच्छी लगी होगी। मैं इंशाल्लाह आइंदा भी अच्छी और आसान recipes लाने की कोशिश करूँगी। मुझे अपनी दुआओं में याद रखा करें, अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।